नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौसम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की Maha Debate का। आज बात सरकार के विज़न और उस पर मचे सियासी घमासान की। मध्य प्रदेश में विकास के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने विधायकों के एक डॉक्यूमेंट विज़न बनाने का निर्देश दिया। विधानसभा क्षेत्रों में 100-100 करोड़ रुपए से विकास कार्य होंगे। इसको लेकर मुख्यमंत्री ने विधायकों से एक विज़न तैयार करने को कहा है, जिसमें अगले चार साल के विकास का रोड मैप हो। इसको लेकर कांग्रेस सरकार पर हमलावर है। कांग्रेस का आरोप है कि सरकार कांग्रेस के विधायकों के साथ भेदभाव कर रही है। पहले भी इस तरह का भेदभाव किया गया था। 100 करोड़ की बात को कांग्रेस कह रही है कि ये बात हवा हवाई है। सरकार का विज़न, चार साल का प्लान, 100 करोड़ से विकास, कांग्रेस करे सियासत।
हमने पहले भी कहा था कि ये पक्षपात हो रहा है बड़े स्तर पे। ये तो अभी हवा में बात कर रहे हैं। हर एक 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 रोड अगर आप देखें तो अनेकों ऐसी सड़कें हैं एमपीआरडीसी में जो आती हैं, जिसकी लागत ही होती है 120 180 करोड़ की।
सरकार का विज़न, मचा सियासी घमासान।
पूरे इस मध्य प्रदेश की 230 विधानसभाओं के लिए रोड मैप बना रही है और उस रोड मैप के अनुसार काम करेगी।
एमपी में डॉक्टर मोहन सरकार विधानसभा क्षेत्रों में 100-100 करोड़ रुपए से विकास कार्य कराने का प्लान बना रही है। इसको लेकर bjp विधायकों को एक विज़न डॉक्यूमेंट तैयार करने के निर्देश दिए हैं। ये विज़न डॉक्यूमेंट अगले चार साल के विकास का रोड मैप होगा, लेकिन कांग्रेस ने इसमें भेदभाव के आरोप लगाए हैं। सिर्फ bjp विधायकों के साथ चर्चा की गई, कांग्रेस विधायकों से इस पर कोई चर्चा नहीं हुई। आज इसी पर करेंगे मध्य प्रदेश की Maha Debate में चर्चा। सरकार के विज़न डॉक्यूमेंट पर कांग्रेस के बयान के बाद अब मच गया है घमासान। हालाँकि bjp का कहना है कि सबको विकास के लिए राशि मिलेगी। इसी पर आज होगी Maha Debate में चर्चा। लेकिन सबसे पहले सवाल क्या है वो देख लेते हैं। Maha Debate आज किन सवालों के इर्द गिर्द रहेगी? पहला सवाल रहेगा डॉक्यूमेंट विज़न क्या है, ये इसके मायने क्या होते हैं, ये समझेंगे। दूसरा सवाल रहेगा चार साल का प्लान बता रही है सरकार, हालात कितने बदलेंगे इन चार सालों में, ये जानने की कोशिश करेंगे। तीसरा और आखिरी सवाल रहेगा विकास की बात जब यहां पर सरकार की ओर से की जा रही है तो फिर कांग्रेस क्यों परेशान है, क्या दिक्कत है, वजह जानने की कोशिश करेंगे कांग्रेस से कि आखिरकार परेशानी क्या है। साथ जो खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, हमारे साथ जुड़ गए हैं bjp के प्रवक्ता हैं गुलरेज शेख जी, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं स्वदेश शर्मा जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं दिनेश निगम त्यागी जी और बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट हमारे साथ जुड़ रहे हैं सौरभ सचान जी। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का ही। गुलरेज शेख जी, ये क्या है विज़न जो जिसके बारे में बात की जा रही है, इसके मायने क्या हैं?
देखिए, जब कोई भी सरकार चलती है और जब सरकार एक टनल विज़न के साथ चलती है कि हमको प्रदेश में विकास करना है, जिलों में कहाँ विकास करना है और जो बेस्ट यूज ऑफ टाइम और रिसोर्सेज के साथ करना है, लोगों की आकांक्षाएं क्या हैं, क्षेत्र को इंडस्ट्री से कैसे जोड़ सकते हैं, यदि किसी कृषि प्रधान क्षेत्र है वह तो वहां पर कृषि बेस्ड इंडस्ट्री जिसको कहते हैं वो कैसे ला सकते हैं, तो उन सबको एक विज़न डॉक्यूमेंट की तरह बनाकर हर जिले का, हर विधानसभा क्षेत्र का और पूरे प्रदेश का संपूर्ण विकास हो, इसलिए ये किया जा रहा है। और चार साल इसलिए रखे हैं हमने क्योंकि देखिए फिर क्या होता है कि जब आचार संहिता लगने वाली होती है अगले चुनाव से पहले तो बहुत सारा समय उसमें जाता है, तो एक लिमिटेड समय में मैक्सिमम आउटपुट सरकार दे सके और मैक्सिमम ग्रोथ दे सके मध्य प्रदेश की। देखिए हम भी चाहते हैं कि अगर पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी होती है देश की तो उसमें पौन एक ट्रिलियन डॉलर का जो सहयोग हो जो वो मध्य प्रदेश की तरफ से आए। और हम वैसे भी आज के समय हमारी सरकार का अंतर्गत बड़े फक्र के साथ में ये बात कह रहा हूं अपर्णा जी कि हम ड्राइविंग इंजन है हिंदुस्तान के, क्योंकि जो वर्ल्ड बैंक का आंकड़ा कहता है मध्य प्रदेश की जो स्टेट जीडीपी की विकास दर है वो सोलह दशमलव एक परसेंट है, मतलब नेशनल ग्रोथ से लगभग डबल है। तो हम ड्राइविंग इंजन की तरह आगे चल रहे हैं और बिना विजन के कुछ नहीं होता। हमारी विजनरी सरकार है मोहन जी की और आगे बढ़ रही है।
स्वदेश शर्मा जी, गुलरेज शेख जी कह रहे हैं कि हम ड्राइविंग इंजन की तरह आगे बढ़ रहे हैं, तो इस आगे बढ़ने की दौड़ में कांग्रेस कैसे पीछे छूट जा रही है?
देखिए, गुलरेज शेख जी मेरे छोटे भाई की तरह हैं, उनका मैं पूरा प्रेम स्नेह के साथ आदर करूंगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार को ये सोचना चाहिए कि ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में जितनी महत्वता सरकार की होती है कमोबेश उतनी ही विपक्ष की होती है। फ़र्क इतना है कि आप सत्ता में आदेश देते हैं और हम सरकार को आईना दिखाने का काम करते हैं कि ज़रूरत आपके आदेश की कहाँ पर है। तो अगर ये विज़न की बात करते हैं, विकास की बात करते हैं, तो ये भाजपा के विधायकों के साथ ही क्यों ऐसी बैठक करके उनके क्षेत्र से विज़न डॉक्यूमेंट या ब्लूप्रिंट तैयार करवा रहे हैं? कांग्रेस के विधानसभा क्षेत्रों में क्या मध्य प्रदेश की जनता नहीं है? अरे भाई, आप मुख्यमंत्री तो पूरे प्रदेश के हो, हमारे भी मुख्यमंत्री हो आप। अब मेरा मेरा क्षेत्र कांग्रेस का अगर हो विधायक तो क्या यहाँ विकास की ज़रूरत नहीं होगी? मैं समझता हूँ ये सरकार को अपना छोटी मानसिकता को त्यागना चाहिए और वो दिन याद करना चाहिए जब kamalnath जी केंद्रीय मंत्री हुआ करते थे और बाबूलाल गौर साहब तत्कालीन मुख्यमंत्री हुआ करते थे। यहाँ विद्वान पत्रकार दिनेश निगम साहब बैठे, इनको एक एक घटना याद है। तो उनने केंद्र से सरकार सरकार भाजपा की थी मध्य प्रदेश में, लेकिन केंद्र से पैसा दिया और एक नया विज़न तैयार किया।
हम्म ठीक है, मैं दिनेश जी के पास जाऊंगी, लेकिन गुलरेज जी जवाब दे दीजिए फिर इस बात का कि भाई सारी बैठ के आप bjp विधायकों के साथ ही करेंगे क्या मिलकर? कांग्रेस के विधायक क्यों नहीं शामिल हैं इसमें?
नहीं, नहीं, हमारे बड़े भाई से मैं बड़ी विनम्रता के साथ ये बात कहूंगा कि अपर्णा जी, 230 सीटों पर विकास के लिए विज़न डॉक्यूमेंट बन रहा है। लेकिन समस्या ये है, आपने देखा था इतना अच्छा महत्वाकांक्षी बजट आया मध्य प्रदेश का। किसी जमाने में इसको कांग्रेस की सरकार ने जब केंद्र में होती थी तो इस टाइप के बजट को ड्रीम बजट कहती थी, लेकिन हम ड्रीम बजट नहीं कहते, हम वास्तविक बजट कहते क्योंकि ये सपने दिखाते थे, हम सपने पूरे करने वालों में से हैं। तो उस समय किस प्रकार से हू हल्ला हो रहा था, आपने बजट पढ़ना मुश्किल कर दिया था, तो क्या आप बैठक कर सकते हैं इन लोगों के साथ? इन लोगों को हो हल्ला करने के अलावा कुछ नहीं आता है, ना कुछ करना चाहते हैं ये, इसीलिए इनको बार बार जो है आईना दिखाती है मध्य प्रदेश की आवाम। लेकिन हाँ, ये बात निश्चित है कि 230 में से 230 सीटों के ऊपर विकास के लिए विज़न डॉक्यूमेंट बन रहा है, वो चाहे कांग्रेस की सीट हो चाहे bjp.
विकास का इंजन हर विधानसभा सीट पर दौड़ता हुआ नजर आएगा, आप ये कह रहे हैं। ठीक है, अब मैं चलूंगी दिनेश निगम त्यागी जी के पास। समझना बहुत जरूरी हो जाता है, जो ये आरोपों वाली सियासत होती है ना, उससे परे विकास की हम बात कर रहे हैं, विज़न डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं। दिनेश निगम त्यागी जी, कागजों पर जब विज़न तैयार किया जाता है, क्या जमीन पर कभी उतरता भी है? एक सवाल तो ये, और दूसरा सवाल ये कि जो ये कांग्रेस का आरोप है, क्या ये आरोप महज सियासी आरोप है या सरकार की नीयत पर सवाल उठाए जा सकते हैं?
देखिए, ये जो ये तो बहुत आदर्श स्थिति है कि मुख्यमंत्री सभी दलों के विधायकों को बुलाए, बातचीत करे, लेकिन आमतौर पर ऐसा होता नहीं है, किसी सरकार में ऐसा नहीं हुआ।
हम्म।
कांग्रेस की सरकार रही हो चाहे भाजपा की सरकार रही हो, पार्टी के विधायकों को बुलाते हैं। लोकसभा में भी भाजपा संसदीय दल की अलग अलग दलों की अलग बैठकें होती हैं, कांग्रेस संसदीय दल दूसरे दलों की अलग बैठकें होती हैं, उसमें प्रोग्राम बनाते हैं, तैयार करते हैं। जहाँ तक गुलरेज जी कह रहे हैं कि ये बजट का विरोध करते हैं इसलिए साथ नहीं बैठा सकते, तो ऐसा भी कुछ नहीं है। आप जिला पंचायतों की बैठकों में देखिए, जिलों जिलों में जिला सरकारें होती हैं, जिला पंचायत की बैठकें होती हैं, तो वहाँ सभी दलों के विधायक और प्रतिनिधि बैठते हैं और विकास का एक खाका तैयार करते हैं, तो ये किया भी जा सकता है। जहाँ तक ये सौ करोड़ की बात है, सौ करोड़ की बात कहाँ से आई है कि सौ करोड़ रुपए हर विधानसभा में खर्च करेंगे? संभवतः एक अखबार में छपी है और किसी ने बात कही होगी। सौ करोड़ में क्या होता है आप खुद अंदाज़ा लगा सकती हैं। एक भी प्रोजेक्ट, एक ही प्रोजेक्ट में सौ करोड़ रुपए खर्च खर्च हो जाते हैं। मुझे लगता है जो मुख्यमंत्री हैं प्रदेश के अलग अलग संभागों के विधायकों की बैठक कर रहे हैं। कल उन्होंने की थी भोपाल और नर्मदापुर संभाग के विधायकों की बैठक, आज उन्होंने की इंदौर संभाग के विधायकों की बैठक। उन विधायकों से राय ले रहे हैं कि अभी जो छः महीने निकल गए उनमें क्या हुआ क्या नहीं हुआ, आगे जो आने वाले समय में क्या ज़रूरी है, हमें क्या करना चाहिए। इस सौ करोड़ में विधायक लोग ये कर सकते हैं कि जो छोटे छोटे काम हैं, जो ज़रूरी काम हैं, जिनके लिए कैबिनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती, मंत्री की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो अपना एक प्रोग्राम, एक प्लान बना कर दें और सरकार पर सरकार उस पर अमल करे, ताकि जैसे पानी की समस्या है, कहीं छोटे मोटे रोड की समस्या है, नालियों की समस्या है, या दूसरे जो छोटे मोटे काम हैं वो बड़े स्तर पर प्रदेश के विधानसभा क्षेत्रों में किए जा सकते हैं। कोई बड़ा काम 100 करोड़ में हो जाएगा चार साल में, 100 करोड़ होता क्या है? ये जो बजट बनता है हर साल के लिए बनता है और 100 करोड़ तो एक एक परियोजना में पूरा हो जाता है।
हम्म।
तो मुझे नहीं लगता कि 100 करोड़ की की प्लानिंग चार साल के लिए होगी, ऐसा मुझे नहीं लगता है। लेकिन हाँ, सब विधायकों से बात कर रहे हैं, उनकी ओपिनियन ले रहे हैं। मुझे लगता है कांग्रेस के विधायकों की बैठक भले ना बुलाएं, लेकिन मुख्यमंत्री एक काम कर सकते हैं कि कांग्रेस विधायकों से, कांग्रेस में जो नेता प्रतिपक्ष हैं उनसे कह सकते हैं आप अपनी बैठकी बैठकें करिए और आपके विधायकों को कोई प्लान है, कोई काम है, वो सरकार को सौंपिए, सरकार उस पर भी अमल कर, करेगी। तो मुझे लगता है एक बैलेंस बन सकता है।
ये तो बहुत ही आपने आदर्श तस्वीर दिखा दी है कि नेता प्रतिपक्ष से बात की जाए और फिर वो मांगे कि भाई बताइए क्या काम है और क्या वाकई ऐसा हो पाता है, देखना होगा, बहुत दिलचस्प रहेगा देखना। लेकिन स्वदेश जी, गुलरेज जी को आपने सुना, 230 की 230 सीटों पर विकास होगा, कार्य होंगे, लेकिन क्योंकि आप लोग हंगामे में यकीन रखते हैं इसलिए बैठक में आपको नहीं बुलाया गया। सीधा आरोप कांग्रेस के लोगों पर कि वो हंगामा ही करते हैं।
देखिए, हंगामा बरपाना तो उनका काम है, वो हंगामा बरपाते हैं। मैं देख रहा हूँ अभी केंद्र में सरकार है, वो माननीय प्रधानमंत्री महोदय मोदी जी हैं और गृह मंत्री अमित शाह जी हैं, बावजूद इसके इस तरह के काम कर रहे हैं जो विपक्ष को करना चाहिए, जो काम वो कर रहे हैं। और विपक्ष जो जनता के मुद्दे उठा रही है उन पर सुन नहीं रहे, उन पर चर्चा कर रहे हैं। ना तो उन्होंने, मैं समझता हूँ, नीट पर कोई चर्चा की, ना उन्होंने मणिपुर पर कोई चर्चा की, ना कोई किसानों पर चर्चा की, ना बेरोजगारी पर चर्चा की, ना पर्चा जो लीक होता जा रहा है और परीक्षाओं के उन पर कोई चर्चा की। लेकिन हाँ, वो उस बात की चर्चा जरूर कर रहे हैं। आज से पचास साल पहले जो आपातकाल के दौरान इंदिरा जी ने भी इसको गलत मान लिया था और राजीव गांधी ने गलत माना, राहुल गांधी जी ने गलत माना, कांग्रेस को गलत मान रही लगातार, लेकिन वो काला दिवस मनाने पर अपनी एनर्जी लगा रहे हैं। तो ये हंगामा बरपाना उनका काम है, हमारा काम है विकास करना, विकास की बात करना और विकास का काम करना। जैसे अभी निगम साहब ने कहा, बहुत अच्छी बात कही है कि वो नेता प्रतिपक्ष को बोल सकते हैं कि भाई आप अपने कांग्रेस के विधायकों से कहिए कि उनकी वहाँ के क्या क्या ज़रूरतें हैं, उन सबको इकट्ठा करें और सरकार को दें, सरकार उन पर काम करे। लेकिन ये करते नहीं है, इनको हार जीत का डर है। ये कुर्सी की लड़ाई लड़ते हैं हमेशा, जनता की लड़ाई से कोई लेना देना नहीं है इनका। और जो बात भी करते हैं तो ऐसी बात करते हैं जैसे ही विपक्ष में बैठे हो।
हम्म
सत्ता एक निर्णायक भूमिका में रहना चाहिए सत्ता सरकार के मुखिया को, वो ऐसा ना तो विधानसभा में देखने को मिलता है, ना लोकसभा में देखने को मिलता है, ना केंद्र की सरकार के पीएम हाउस में देखने को मिला, ना सीएम हाउस में देखने को मिला।
हाँ, गुलरेज शेख जी, बात करते हैं आप लोग भविष्य की, अटके हुए हैं अतीत में।
देखिए, जो लोग अपना अतीत भूल जाते हैं ना, वो अतीत की गलतियों को दोहराते हैं। और ये लोकतंत्र है और इस देश का लोकतंत्र हमेशा जीवित रहना चाहिए और कोई इसकी हत्या नहीं करना चाहिए। इंग्लैंड में आज भी जो 250 साल पहले वहां पर एक व्यक्ति ने आग लगाने की कोशिश की थी वहां की विधानसभा लोकसभा के ऊपर, हाउस ऑफ कॉमन्स के ऊपर, उसको हर साल मनाया जाता है ताकि वो याद रहे, स्मरण रहे, और वही हम भी कर रहे हैं, चाहे फिर वो विभीषिका हो चौदह अगस्त की जिसमें देश का विभाजन हुआ था, चाहे इमरजेंसी का काला दिन हो, इन सबको यदि आप याद नहीं रखोगे तो आगे की जनरेशन कहीं ऐसा नहीं कर ले, इसके लिए कौन सजग रखेगा? तो ये काम भी सरकार का होता है, ये काम समाज का होता है, तो समाज भी कर रहा है।
नहीं, और जो लेकिन तस्वीर यहाँ पर दिखाई है दिनेश निगम त्यागी जी ने, जो कहा कि ऐसा हो सकता है कि सीएम नेता प्रतिपक्ष को कहें और मांगे उनके विधायकों से कि वो क्या काम करवाना चाहते हैं, क्या ऐसी कोई पहल की जाएगी आपकी सरकार की ओर से?
यदि आप मुझे कहते तो मैं अभी तक के ला के दे देता कि मोहन जी की सरकार में ही इनके विधायकों ने कितने पत्र लिखे, उस पर काम हुए, पत्र लिखकर भी काम हो रहे हैं, पर्सनली इनके विधायक मिल भी रहे हैं मुख्यमंत्री जी से, जब भी इनके विधायक चाहते हैं उनको समय दिया जाता है, उनके कामों को भी का निवारण किया जाता है। क्यों नहीं करेंगे? मध्य प्रदेश हमारा है, ये देश हमारा है, सब हमारे ही लोग हैं।
हम्म, ठीक है दिनेश जी, यहाँ पर एक और बात आपने कही कि 100 करोड़ चार साल के हिसाब से तो कुछ नहीं होता है। ड्राइविंग इंजन बता रहे थे मध्य प्रदेश को गुलरेज शेख, लेकिन एक और बड़ी बात जो आती है मध्य प्रदेश की आर्थिकी को ध्यान में रखते हुए कि सरकार पर कर्जा भी बहुत है और वापस लेना भी सरकार की मजबूरी हो जाती है कर्जे को बार बार लेना। तो ऐसी स्थिति में देखते हुए अभी जो विजन डॉक्यूमेंट की बात कही जा रही है, जमीन पर उसे इंप्लीमेंट करना कितना प्रैक्टिकल सोल्यूशन होता है?
बिल्कुल, आपने जब पिछली बार सवाल मुझसे पूछा था तब आपने कहा था ये योजनाएं बननी है, प्लान बन रहे हैं, ये कागजों में ही रहेंगे कि इस पर अमल भी अमल भी होगा। कई बार मुझे लगता है पहले प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है कि ये जो फ्री में जो पैसा बांटा जा रहा है, लोगों को दे रहा है, रेवड़ियों की तरह दिया जा रहा है, चाहे महिलाओं को दिया जा रहा हो, चाहे युवाओं को दिया जा रहा हो, चाहे किसानों को दिया जा रहा हो, ये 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 अपने अपने ढंग से परिभाषित करते हैं।
हम्म।
स्थिति ये है कि महिलाओं को या दूसरे लोगों को ये जो फ्री में पैसा बांटा जा रहा है उसकी वजह से आर्थिक स्थिति ज़्यादा खराब हो रही है। वैसे भी सरकारी अमले का जो खर्चा है, वेतन भत्ते हैं, वो अपनी जगह हैं, वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि बजट भी और इनकम भी बढ़ रही है, लेकिन ये जो फ्री में पैसा बांटा जा रहा है, मुझे लगता है सरकार इससे परेशानी में आती है।
हम्म।
सरकार को इस सरकार इसके पैसे की व्यवस्था नहीं कर पाती, इसलिए उसको कर्ज लेना पड़ता है। कर्ज लेके आप काम करोगे तो विकास तो नहीं कर पाओगे। आप बहुत सारे, इसलिए जो जो 100 करोड़ का उन्होंने मान लीजिए प्लान बनाया, बड़ा प्लान बना ही नहीं सकते क्योंकि आपके पास इतना बजट नहीं है। आपने जो बजट प्रस्तुत किया उसमें बड़े बड़े सपने सॉरी सपने दिखा दिए, बड़ी बड़ी परियोजनाएं बना दी, लेकिन ये सवाल आता है कि आपका जो बजट है और आपने जो प्लान बनाया है, आपने अगले साल का पहले से तय कर लिया कि जो जो इस साल पिछले साल कर्ज लिया गया था उससे डबल अगले साल लिया जाएगा। और जो आपने परियोजनाएं बनाई हैं उसके लिए आपके पास पैसा नहीं है। पंचानवे करोड़ लगभग जो मैंने देखा था, लगभग पंचानवे करोड़ रुपए एक्स्ट्रा चाहिए आपको उन परियोजनाओं को पूरा करने के लिए। और जो बांटने वाली राशि है ये आप लगातार बढ़ाते जा रहे हो, तो ये बैलेंस बनाना तो मुश्किल है।
और दिनेश जी यहाँ पर एक और बात, एक और बिल्कुल सही बात आप कर रहे हैं, लेकिन एक और चीज़ मैं समझना चाहूंगी आपसे कि आ, ये सवाल बार बार उठता है, चाहे प्रदेश कोई भी प्रदेश हो, कोई भी सरकार हो, कि हर बार बजट में बड़ी बड़ी घोषणाएं, बड़े बड़े ऐलान हो जाते हैं, लाखों करोड़ों की रकम का ऐलान हो जाता है, लेकिन उसके बाद बावजूद तस्वीरें हम देखते हैं मच्छर काट रहे हैं, बीमारियां बढ़ रही हैं, इलाज नहीं हो पा रहा है, लोगों की जान जा रही है, कोई बाढ़ में डूब रहा है, कहीं कुछ हो जा रहा है।
सरकार कैसे करेगी, क्या करेगी? जी जी
बुनियादी स्तर पर, जमीन पर तो वो परिवर्तन नजर ही नहीं आता।
बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। आप देखिए कि जैसे ये केन केन जोड़ो परियोजना है, सॉरी नदी जोड़ो परियोजना है, अटल जी के ज़माने की है, आज तक उन पर काम नहीं शुरू हुआ। मतलब सिर्फ सिर्फ बजट थोड़ा बहुत आवंटित होता है, काम रुक जाता है। यहाँ मध्य प्रदेश की आप ले ले लीजिए, एक ललितपुर और सिंगरौली रेलवे लाइन थी, कब का कब का प्रोजेक्ट था वो, कब से मांग चली आ रही थी, वो खजुराहो तक बनी और और सिंगरौली तक नहीं जा पाई।
जी।
बड़े बड़े पुल और बांध जो प्रस्तावित हैं, जो बड़ी बड़ी सिंचाई परियोजनाएं प्रस्तावित हैं, ये नहीं पूरी हो पा रही हैं, लगातार डिले हो रही हैं, क्योंकि उनके लिए बजट नहीं दे पा रहे हैं। रोज अब अब, अब सीएम साहब कह देते हैं कि हर जिले में मेडिकल कॉलेज खुलेगा, कोई भी सरकार कह देती है मेडिकल कॉलेज खुलेगा, आप कह तो देंगे, लेकिन उसके लिए कितना पैसा लगता है, कितना स्टाफ लगता है, कितना बजट लगता है, ये आपके पास है कहाँ?
हाँ। गुलरेज शेख जी।
देखिए, काम हुआ है, मैं इसको कुछ ही फिगर से आपको दर्शा सकता हूँ। मध्य प्रदेश में इनकी सरकार दिग्विजय सिंह की जब बाय बाय कर रही थी जाते समय एमपी में मेडिकल और डेंटल कॉलेज मिला के सात थे, केवल सेवन, और आज कितने हैं, दोनों का आंकड़ा मिला लें तो 68 हैं।
हम्म।
तो ये काम हुआ है। यदि सड़कों का जाल देखिए तो किस हद तक के विकास हुआ है और सड़क कितने निर्माण हुई है सब जानते हैं। लगातार हर जिले में काम चल रहा है। मैं तो सभी को कहता हूं जो लोग आपका टीवी देख रहे हैं कि अपने घर से दो चार किलोमीटर निकल के देखे, हर जगह आपको कंस्ट्रक्शन होता हुआ नजर आएगा। यहाँ तक ये हुआ कि एक विदेशी, एक गोरा दोस्त थे मेरा, वो मिलने आया तो उसने ये कहा मुझे कि you are making your country like anything, किस तरह से बना रहे हो कि आप क्या कर रहे हो कि हर जगह कंस्ट्रक्शन, हर जगह पब्लिक कंस्ट्रक्शन चल रही है। तो ये तो निर्माण लगातार हो रहा है। बिजली को आप देखिए, किसी जमाने में हुआ करती थी, जाती नहीं है।
अरे आप गुलरेज जी, आप आप इस बात को लेकर मुतमईन है ना कि वो पॉजिटिवली ये बात कह रहा था, कहीं सरकास्टिक कमेंट तो नहीं था?
नहीं नहीं, मेरा बहुत क्लोज दोस्त मेरे घर पे रहा, काफी लंबा डिस्कशन हुआ। उसने यही कहा कि मैं दिल्ली गया, मैं मुंबई गया, मैं आपके मध्य प्रदेश आया हूं, सब जगह मुझे कंटिन्यू निर्माण का काम दिख रहा है पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का, चाहे वो मेट्रोस के माध्यम से हो, चाहे पुलों के माध्यम से हो, चाहे रोड्स के माध्यम से हो, हर जगह कंस्ट्रक्शन चल रहा है।
हम्म। हाँ ठीक है स्वदेश जी, जब हर तरफ कंस्ट्रक्शन हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम हो रहा है लगातार, तो कांग्रेस के नेता कौन सा चश्मा लगाते हैं जिन्होंने दिख नहीं रहा ये?
तो पॉजिटिव चीज है।
देखिए, हमको सब कुछ दिख रहा है, हमें ये भी दिख रहा है कि जिस जिस पुल का उद्घाटन माननीय प्रधानमंत्री महोदय करते हैं और ये उसका दो महीने के बाद फुल पुल ढह जाता है, हमें भ्रष्टाचार में मध्य प्रदेश पहले नंबर पर दिखाई दे रहा है। हमको ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके मंत्रियों को सुविधाएं चाहिए। अभी आपने एक ब्लू प्रिंट तैयार किया था कि हमें मंत्रियों को नए बंगले बना कर देना है, क्या अभी जिन बंगलों में रह रहे हैं वो बंगले ठीक नहीं है? अभी एक प्लान और तैयार किया था कि उनकी जो इनोवा क्रिस्टा गाड़ियाँ जो पिछले सत्र में खरीदी गई थी, उन गाड़ियों को रिजेक्ट करके आप फॉर्च्यूनर उनको देने की तैयारी कर रहे हैं। मैं समझता हूं जब दो लाख करोड़ से ऊपर तक का कर्जा मध्य प्रदेश में हो गया है, अट्ठासी हजार चार सौ पैंतालीस करोड़ का और कर्जा माननीय मुख्यमंत्री महोदय ले रहे हैं, और ऐसे में और और ये सुन तो लीजिए आप पूरी बात, ये ब्याज तो चुका नहीं पा रहे हैं, कर्ज पर कर लेते जा रहे हैं और खर्चा किस पर कर रहे हैं?
तो क्या पता अच्छी परफॉर्मेंस के लिए उन्हें रिवॉर्ड मिल रहा हो भाई।
अपने मंत्रियों की सुख सुविधाओं पर, अपने इवेंट पर, योजनाओं का पैसा काट रहे हैं। अरे ये घोषणा तो कर देते हैं, इन्होंने घोषणा की चुनाव के पहले कि हम बहनों को तीन हजार रुपये महीने देंगे, नहीं दे पाए, साढ़े बारह सौ अटके हुए हैं, ये अपने वादे पूरे कर नहीं पा रहे हैं।
हाँ
ये एमएसपी की गारंटी की बात करते हैं, इन्होंने इन्होंने सत्ताईस सौ पचहत्तर रुपये का गेहूं का
गुलरेज जी, गाड़ियों के लिए पैसा है नई गाड़ियों के लिए, लेकिन बहनों से जो वादा किया था वो निभा नहीं पा रहे आप लोग।
देखिए, अभी बजट के पहले कांग्रेस ये कह रही थी कि लाडली बहना योजना बंद होने वाली है। जब इन्होंने
क्या बजट बजट में प्रावधान किया आपने? क्या बजट में प्रावधान किया? यहाँ एक सब इंटरप्रिटेशन नहीं बोलना, मैंने इंटरप्ट किया है, लेकिन गुलरेज जी स्पष्ट कीजिए, क्या बजट में आपने अपनी लाडली बहनाओं का उल्लेख किया है, प्रावधान किया है?
लीजिए, मैं नहीं कर रहा हूँ, बजट एलोकेशन आपने देख लिया तब कह रहे हैं कि आपको तीन हजार नहीं दिए, हजार भी हम ही देंगे, आप नहीं देंगे। तो तीन हजार ने ये नहीं कहा था कि एक दिन में देंगे, लेकिन हाँ, हम चुनाव में जाने से पहले अपने हर वादे को पूरा करेंगे।
तो अगले चुनाव तक देंगे क्या?
जहां तक आप आप मिनिस्टर्स की बात कर रहे हैं, आप सुन, सुन लीजिए, नहीं आपको इसी टर, इसी टर्म में मिलेगा भाई साहब, इसी टर्म में मिलेगा, इसी टर्म में मिलेगा बजट की बिल्कुल बल, बिल्कुल बजट के एलोकेशन हुए हैं।
2028 में देंगे? अरे अट्ठाईस, बताइए बजट में प्रावधान किया आपने? नहीं किया ना। आप धीरे धीरे बंद कर रहे हैं। आपने लाडली बहनों की संख्या कम कर दी, आपने आपने संबंधित बैंकों को चिट्ठी लिख करके उसमें छटनी करना शुरू कर दिया है।
आप बजट का डॉक्यूमेंट पढ़ा नहीं है, आप, आपको नहीं है। देखिए, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ बतौर भारतीय जनता पार्टी प्रवक्ता कह रहा हूँ कि बजटरी एलोकेशन हुए हैं, उसी के बाद से कांग्रेस ने अपना ट्यूब बदला है।
तो ऐसी घोषणाएं करते क्यों जिन्हें आप पूरे नहीं कर पाओ? समर्थन मूल्य की बात करो, सत्ताईस सौ रुपए आपने बोला था, आपके घोषणा पत्र में भी है, माननीय मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री तक ने कई भाषणों में कहा, क्या आप दे पाए इतना?
जब लाडली बहना योजना के लिए बजटरी एलोकेशन हो गए, उसके बाद इन लोगों ने अपनी बात बदली है। और जब तक मिनिस्टर्स की गाड़ी की बात है, गाड़ी क्यों दी जाती है?
नहीं दे पाए ना।
हम चाहते हैं कि वो डीप इंटीरियर तक मिनिस्टर जाए, हर जगह दौरा करे।
तो आपने जो वादे किए, किसानों के वादे पूरे नहीं कर पा रहे, रोजगार आप दे नहीं पा रहे, लाडली बहनों को आप सुरक्षा नहीं दे पा रहे, लाडली बहनों को आप पैसा नहीं दे पा रहे, फिर आप दे क्या पा रहे हो?
आपने ये भी देखा होगा तहसील स्तर पर हम मुख्यमंत्री के लिए हेलीपैड बनवा रहे हैं ताकि औचक निरीक्षण कर सके।
जुमले।
विकास की धारा हर जगह जाना चाहिए और उसका निरीक्षण मिनिस्टर को करना चाहिए। मिनिस्टर का मतलब ये नहीं हुआ कि वो भोपाल के लग्जरी बंगले में बैठे, मिनिस्टर को हर डीप इंटीरियर तक जाना है, ये मुख्यमंत्री जी का सख्त निर्देश है और वो खुद भी इसका पालन कर रहे हैं, इसीलिए गाड़ियां दी गई हैं। kamalnath जब मुख्यमंत्री थे ना, तो वहां तो वहां सीएम हाउस निकलते नहीं थे।
अरे इनोवा क्रिस्टा नई गाड़ियां हैं, तीस तीस लाख रुपए की एक गाड़ी आती है, वो सब मंत्रियों के पास है, वो अभी दो साल पुरानी है, इससे ज्यादा पुरानी नहीं है।
तो आपको आप एक बात बता दीजिए, दोनों बता दीजिए कि ग्वालियर संभाग में एक बार दौरा किया और पंद्रह महीने में, ऐसा मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश को नहीं चाहिए, ऐसे मंत्री नहीं चाहिए जो भोपाल में बैठे रहे और दूर दराज के इलाकों को निगलेक्ट करें।
अपने घर में क्या माननीय मुख्यमंत्री, माननीय मंत्री महोदय क्या एक गाड़ी को हर साल गाड़ी बदलते हैं क्या? लेकिन ये टैक्स पेयर का पैसा इसको बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। आप ही बता दिए, सरकार की जागरूकता अगर होती तो पुराना जो प्लेन था उसका बीमा क्यों नहीं कराया?
ये आपकी एलिटिज्म वाली सोच है महोदय, भारतीय जनता पार्टी ये नहीं कि आपको आखिरी व्यक्ति तक जो टीए के गांव है वहां तक जाना है, अगर आपको मिनिस्टर रहना है तो ये बात हमारे मुख्यमंत्री
उसका कंपनसेशन मिल जाता है आज। को इसके लिए दोषी कौन है? सरकार दोषी है। आज आप दो, आ, आज आप 234 करोड़ का नया प्लेन खरीद रहे हो, आप किसके पैसे से खरीद रहे हो? क्या माननीय मुख्यमंत्री महोदय अपने फूफा जी के यहाँ से लाए पैसा कि मामा जी के यहाँ से लाए?
हमारे केंद्रीय नेतृत्व कहता है, हमारे प्रदेश अध्यक्ष कहते हैं कि यदि आपको मिनिस्टर बनाया गया है तो आपको एक दायित्व दिया गया है जिसका आपको निर्वहन करना है।
ये टैक्स पर का जनता का पैसा है। आप जनता को पचास साठ हजार रुपए कर्जे में दाब रहे हैं, दबाते चले जा रहे हैं और आप अपने ऐशो आराम की सारी सुविधाएं जुटाते जा रहे हैं और योजनाओं का पैसा काट रहे हैं।
आपसे हम तो हमारे पार्टी के मिनिस्टर से रिपोर्ट लेते हैं कि हर महीने आपने कितना प्रवास किया, कितनी जगहों पर गए गए, कितनी तहसील स्तर पे गए, कितने कलेक्टरों के साथ आपने मीटिंग की।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
ये करवाना पड़ता है तभी प्रदेश विकास करता है।
बैठकें होंगी तो विकास होगा।
kamalnath की तरह नहीं है कि ग्वालियर जितने बड़े मानेंगे पंद्रह महीने में।
ठीक है, आ, बहुत धन्यवाद आप सभी का ही मध्य प्रदेश की Maha Debate पर शामिल होने के धन्यवाद आप सभी का। तो यहाँ पर विज़न डॉक्यूमेंट बनाकर चार साल के प्लान पर सरकार विचार कर रही है। कांग्रेस का आरोप है कि हमारे विधायकों को बुलाया नहीं गया। सरकार का कहना है, bjp का कहना है कि विधायक कांग्रेस के वो हल्ला करते हैं, हंगामा करते हैं, इसलिए उन्हें नहीं बुलाया गया। लेकिन प्रदेश में हर विधानसभा क्षेत्र में विकास होगा। बहुत धन्यवाद आप सभी का ही। और मध्य प्रदेश की Maha Debate में इतना ही, लेकिन खबरें लगातार जारी हैं, जुड़े रहिए।